ये पाँच अभिनेत्रियां जो रखती हैं बिहार से तालोक अब मचा रही हैं इंडस्ट्री में तहलग का इन दिनों लोगों में बॉलेवुड फिल्मों और गानों के साथ साथ भोजपुरी फिल्मों और गानों को लेकर भी अच्छा खासा क्रेज देखने को मिल रहा है वहीं यूपी बिहार से आने वाली अभिनेत्रिया कौन सा किसी से पीछे हैं इन अभिनेत्रियों ने भी इंडिस्ट्री में अपना एक अलग मुकाम हासिल कर लिया है इसी कड़ी में आज हम बात करने वाले हैं बॉलिवुड की कुछ ऐसी अभिनेत्रियों के बारे में जिनका जन्म बिहार में हुआ है लेकिन उन्होंने अपनी दिलक्षादाओं से आज पूरी दुनिया को अपना कायल बनाया हुआ है एक नीतू चंद्रा अभिनेत्री नीतू चंद्रा का जन्म बिहार की राजदानी पटना में हुआ था अपने कॉलेस्ट के दिनों में अभिनेत्री ने पार्ट टाइम मॉडलिंग शुरू कर दी थी जिसके बाद वो बहुत सारी जानी मानी कंपनियों के विग्यापनों में भी दिखाई दी बतादे कि नीतू चंद्रा गरम मसाला नो प्रब्लम ओए लकी लकी ओए जैसी फिल्मों में काम कर चुकी है दो सुनाक्षी सिंहा अपनी ट्रीडिशनल लुक से बॉलिवूड में इंट्री करने वाली अभिनेत्री सुनाक्षी सिंहां बॉलिवूड में अब अपने बेहतरीन लुक के लिए जानी जाती है एक समय में मोटी नजर आने वाली सुनाक्षी की गिंती आज फिट एक ट्रेस में होती है बता दे कि सुनाक्षी का भी बिहार से कनेक्षन है एक्टर शत्रोगन सिंहा और अभिनेत्री पूनम सिना की बेटी है सुनाक्षी तीन प्रियंका चोपःः बॉलिवुड और हॉलिवुड में अपने शांदार प्रदर्शन से लोगों की दिलों पर राज करने वाली अभिनेत्री प्रियंका चोपःः आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है आपको यह बात जानकर बहुत हैरानी होगी कि प्रियंका का जन्म भी बेहार के जमशेट पूर में हुआ है जो अब धारखंड में है बॉलिवुड की देसी गरल प्रियंका ने कई सारी यादगार फिल्मे करने के बाद अब हॉलिवुड की ओर टन ले लिया है तेलगू फिल्म चिरुता से अपना फिल्मी कैरियर शुरू करने वाली अभिनेतरी नेहा शर्मा का जन्म भागल पूर में हुआ था नेहा के पिता कॉंग्रेस के नेता है और नेहा ने राजनीती छोड़कर फिल्मों का रुख कर लिया उन्होंने अपने फिल्मी कैरियर की शुरूआत साल 2007 में की जिसमें उन्हें सफलता भी मिली नेहा शर्मा ने मोहित सूरी की फिल्म करूख हिंदी फिल्मों से डेब्यू किया है संदली सिंहा का जन्म मुजब फरपुर में हुआ था अपनी दमदार एक्टिंग, मासू माखों और मुस्कुराहट से संदली जितना फिल्म तुम बिन से हिट हुई उसके बाद अभिनेत्री के हाथ कोई खास सफलता नहीं लगी अब संदली सिंहा अपने पती का बिजनेस संभाल रही है